जो भी खाद्य पदार्थ या भोजन हम खाते हैं वह हमारे शरीर के अंदर जाकर दो भागों में विभाजित हो जाता है, सार और असार। सार का अर्थ पोषक तत्व और असार का अर्थ मल। सार भाग में से वह पोषक तत्व सात भागों में बढ़ जाते हैं जिसको सप्त धातु कहा जाता है, और जो असार भाग है उससे शरीर मल बनाने की प्रक्रिया आगे बढ़ाता है। सप्त धातु, सप्त का अर्थ सात और धातु का अर्थ वह पोषक तत्व जो शरीर का पोषण और विकास करते हैं, उन्हें धातु कहते हैं। सप्त धातु सात प्रकार की धातुएं: रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। यह सात प्रकार की धातुएं शरीर का पोषण करती हैं, शरीर का विकास करती हैं और इन्हीं के ऊपर हमारा शरीर और पूरा जीवन चलता है और निर्धारित होता है। अब एक एक करके इन सप्त धातुओं की चर्चा विस्तार से करते हैं। पहला है रस। जो भोजन हम खाते हैं वह जठर अग्नि में जाकर सबसे पहले उस भोजन में से रस बनता है। रस को अंग्रेजी में एंजाइम्स भी कहा जाता है। रस से ही शरीर के अन्य धातुओं के निर्माण की प्रक्रिया आरंभ होती है। सबसे पहले रस बनता है, फिर उसके बाद अन्य धातुओं का निर्माण रस में से होता है। इससे ही अर्थ रस से ही शरीर के सभी क्रियाकलाप सहज रूप से चलते हैं और शरीर को पोषण मिलता है और रस ही रक्त का निर्माण करता है। रस बनने के बाद अब दूसरे नंबर पर भोजन में से जो पोषक तत्व या जो धातु बनती है वह है रक्त, ब्लड, खून। रक्त से ही शरीर के प्रत्येक अंग को ऊर्जा मिलती है। हमारे सब अंग काम कर रहे हैं, सर से लेकर पाँव तक, हाथ, पैर, कमर, गर्दन, जितने भी मूवमेंटल वर्क हैं या फंक्शनल वर्क हैं, जो भी ऑर्गन्स हमारे शरीर के अंदर के अंग काम कर रहे हैं वह इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि उन्हें ऊर्जा मिल रही है और वह ऊर्जा उन्हें खून से, रक्त से मिल रही है। यदि अपने हाथ को हम यहाँ से दबा दें या किसी भी अंग को दबा दें तो उससे आगे का जो हिस्सा होगा वह धीरे-धीरे शिथिल होकर ठंडा पड़ना आरंभ हो जाएगा। ये प्रयोग आप कर सकते हैं। यहाँ से अपने हाथ को ज़ोर से दबा दें तो देखेंगे कि हाथ में धीरे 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 हाथ सुन्न होने लग जाएगा क्योंकि यहाँ पर रक्त का संचालन बंद हो गया है। तो रक्त से पूरे शरीर को ऊर्जा प्रदान होती है और सभी अंग अपना कार्य कर पाते हैं। सभी अंगों तक रक्त रक्त वाहिकाओं के द्वारा पहुंचता है, जिससे शरीर क्रियाशील हो पाता है।
तीसरे नंबर पर रक्त के बाद जो धातु बनती है तीसरे नंबर पर वह है मांस। मांस का अर्थ मस्कुलर टिश्यूज़। वसा युक्त भोजन करने से, जैसे दूध, दूध से बने हुए पदार्थ, चना, मूंग, मोठ, इन प्रकार के वस वसा युक्त भोजन करने से शरीर के अंदर मांस जातीय तत्वों का या मांस का निर्माण होता है, जो शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है। हड्डियों के ढांचे के ऊपर मांस की चादर शरीर में सुरक्षा कवच का कार्य करती है और शरीर को हस्त पुष्ट और एक सुंदर आकृति देती है। इसके बाद चौथे नंबर पर जिस धातु का निर्माण होता है वह है मेद। मेद का अर्थ फैट, फैट टिश्यूज। इसको सामान्य भाषा में चर्बी भी कहा जा सकता है। चिकने पदार्थों का सेवन करने से शरीर में मेद का निर्माण होता है। इससे मेद से शरीर के अंदर चिकनाहट, क्रियाशीलता, स्थिरता और शक्ति व तापमान, शरीर का तापमान नियंत्रित करने में सहायता मिलती है। इसके बाद पांचवें नंबर पर अस्थि अर्थ हड्डी, बोन। यह हड्डियां पूरी तरह से कैल्शियम की बनी हुई होती हैं। कुछ हड्डियां कैल्शियम और प्रोटीन दोनों से बनी हुई होती हैं। जिस प्रकार से ये हमारे हाथ की हड्डी है, इसको हम मोड़ नहीं सकते। इसको अगर यह एक ही बार मुड़ेगी जब यह टूट जाएगी। यह पूरी तरह से कैल्शियम से बनी हुई है। इसी प्रकार से ये हमारे एक कान की हड्डी है, नाक की हड्डी है, इसको हम मोड़ भी सकते हैं। यह हड्डी प्रोटीन और कैल्शियम से मिलकर बनी है, जिनके अंदर थोड़ा बहुत लचीलापन होता है। तो यह हड्डियां कैल्शियम से मिलकर बनी होती हैं। यह शरीर के ढांचे का निर्माण करती हैं। शरीर का जो स्केलेटल सिस्टम जिसको कहा जाता है, ये शरीर के एक ढांचा निर्माण करती हैं। शरीर की लंबाई और चौड़ाई अस्थियों के ऊपर ही निर्धारित होती है। इसके बाद छठे नंबर पर जिस धातु का निर्माण होता है वह है मज्जा। मज्जा अर्थ बोन मैरोज। यह हड्डियों के खोखलेपन को भरती हैं। हड्डियों के अंदर यह होती है और यह शरीर को ताकत, ऊर्जा प्रदान करती हैं। अंतिम में सप्त धातुओं में से सातवां जो धातु है वह है शुक्र। शुक्र का अर्थ रिप्रोडक्टिव टिश्यूज। शरीर में शक्ति का स्रोत है। सभी धातुओं के निर्माण के बाद और भोजन के अच्छे से पच जाने के बाद शरीर में शुक्र धातु का निर्माण होता है। इसी से संपूर्ण सृष्टि क्रम चलता है और नए शरीर का निर्माण हो पाता है।
इस प्रकार से हमारे शरीर के अंदर जो भोजन हम खाते हैं उससे यह सप्त धातुओं का निर्माण होता है। यदि यह धातुओं का निर्माण ठीक प्रकार से ना हो तो शरीर में अनेक प्रकार के रोग उत्पन्न होकर शरीर गंभीर बीमारियों की चपेट में आता है और शरीर में ऊर्जा, उत्साह, ताकत या कोई कार्य करने की क्षमता नहीं रहती या धीरे-धीरे कम होने लग जाती है। अगली वीडियो में अब हम चर्चा करेंगे जो भोजन के बाद जो दो हिस्सों में भोजन बढ़ता है, जो आसार भाग है जिससे मल बनता है, उसकी चर्चा, और उसके बाद तेरह प्रकार की अग्नियाँ शरीर के अंदर होती हैं और उक्त धातु ओज, इन सभी के ऊपर विस्तार से आने वाली कुछ वीडियोस में चर्चा की जाएगी।